Doctor Baba Saheb Ambedkar open university.
नमस्कार, doctor Baba Saheb Ambedkar open university के चैतन्य स्टूडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं Neetu Singh, assistant professor in special education. आज का जो हमारा टॉपिक है वो paper SESV02 के block 2 teaching of academic functional skills के बारे में है। इसमें हमने पिछले क्लास में भी कुछ डिस्कस किया था, उसी को आज आगे हम आज कंटिन्यू करेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो है orientation and mobility. Orientation and mobility से हमारा क्या मतलब है, या इसमें हम जो वीआई बच्चा है वो किस तरह से ट्रेनिंग करेंगे, किस तरह से इसको सीखेंगे, कैसे अपने जीवन में इसका उपयोग करेंगे। ओरिएंटेशन का मतलब है कि जि-, जिस जहाँ पे हम बैठे हैं या खड़े हैं उस स्थिति में या उस जगह का वातावरण या वहाँ का जो परिवेश है वो कैसा है। टेबल कितनी दूरी पे है या चेयर पे बैठे हैं या बेड पे बैठे हैं, तो वहाँ से उठ के हमें इस कमरे से उस कमरे में जाना है, या बाहर बैठे हैं तो हमें अंदर आना है। तो वहाँ के जो भी पूरा टच, टच करके हम फील कर सकते हैं, या फिर हमें पहले से पता नहीं है तो हम जानेंगे, पहले से पता है तो हम उसके हिसाब से अपना मू-, मोबिलिटी कर सकते हैं। यहाँ पे मोबिलिटी से मतलब है कि एक जगह से दूसरे जगह जाना, जो मूव करना वो है। तो अभिविन्यास पर्यावरण के संबंध में किसी की स्थिति को पहचानने की क्षमता है, जबकि गतिशीलता सुरक्षित और कुशलता से घूमने की क्षमता है, जो हमें बिना चोट लगे हुए, बिना नुकसान के हम एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं या जा सकते हैं। वीआई बच्चे हैं तो उनको जाने में दिक्कत होगा, तो उसके लिए फिर हम उनको ट्रेनिंग देते हैं, तो वो सब इसमें आएगा। ओरिएंटेशन एंड मोबिलिटी प्रशिक्षण लोगों की, लोगों को आसपास घूमने के लिए अपनी बिस-, अपनी शेष दृष्टि और अन्य इंद्रियों का उपयोग करना सिखाता है। जैसे अगर टोटली ब्लाइंड बच्चा नहीं है, लो विजन में है, तो वो थोड़ा बहुत देख सकते हैं, तो जो उनकी बची हुई, अ, जो देखने की क्षमता है उसको कैसे यूटिलाइज करेंगे, और अन्य इंद्रियाँ है जो उसका भी उपयोग करके वो एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं। इसमें जो लॉन्ग केन है और ऑप्टिकल डिवाइस है उसका उपयोग किया जाता है।
ओरिएंटेशन और मोबिलिटी का जो कौशल है, स्किल्स है, उसका विकास बच्चे में शरीर की बुनियादी जागरूकता और गतिविधि से शुरू होकर बड़े तक जारी रहता है। जो हम ओरिएंटेशन एंड मोबिलिटी वीआई बच्चे को सिखाते हैं वो उनके बड़े होने पर वो जारी रहता है, बड़े होकर भी वो सीखते रहते हैं और सीखने के बाद उसका इस्तेमाल करते हैं। क्योंकि व्यक्ति ऐसे कौशल सीखता है जो उसे अपनी दुनिया को कुशलतापूर्वक, प्रभावी ढंग से और सुरक्षित रूप से नेविगेट करने की अनुमति देता है। बच्चा है तो वो स्कूल भी जाएगा, घर से स्कूल जाने का जो रास्ता है, किस तरह से हमें जाना है, कहाँ पे हमें मुड़ना है, कहाँ पे हमें रुकना है या कहाँ पे हमें रोड क्रॉस करना है, तो ये सारी चीज़ें बच्चे को, अगर बड़े हो तो कॉलेज जा रहे हैं तो खुद किसी और के ऊपर डिपेंड ना हो के इंडिविजुअली हम इंडिपेंडेंटली कैसे एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं। फिर है ओरिएंटेशन एंड मोबिलिटी कार्यक्रम की योजना बनाते समय प्रशिक्षण में कुछ बातें हैं उसका हमें ध्यान रखना होता है। जैसे अगर बच्चे को हम ट्रेनिंग देने से पहले इस इस चीज़ों का हम अपने जो प्लान है वो बनाएंगे या फिर सिखाने से पहले ध्यान में रखेंगे। जो पहला है वो है संवेदी जागरूकता, जैसे आवाज़ की, क्योंकि वीआई बच्चा देख पूरी तरह से देख नहीं पाता है या थोड़ा बहुत देख पाता है, तो जो उसकी जो उसकी शेष इंद्रियाँ है, जैसे सूंघने की शक्ति, टच फील करने की शक्ति, टच करने की शक्ति है, सुनने की शक्ति है, तो उस उसके माध्यम से वो जानकारी प्राप्त कर सकता है, तो उसके बारे में हम जानेंगे। फिर दूसरा है स्थानिक अवधारणाएं, यह महसूस करना कि वस्तु वास्तविक वास्तविक में है, भले ही उन्हें सुना या महसूस नहीं किया गया हो, और पर्यावरण में वस्तुओं के बीच मौजूद संबंधों को समझना। जैसे आप आ, कहीं भी जाते हो तो बीच में अगर हमें टर्न लेना है, वहाँ पे बिल्डिंग है या क्लासरूम में है तो हमें टेबल है, डेस्क है, तो ये सब जो सामानें हैं उसमें से आवाज़ नहीं आती, लेकिन वो हमारे वातावरण में मौजूद है, तो उससे डील करते हुए कैसे बच्चा एक जगह से दूसरे जगह जाए और उसको कोई नुकसान भी ना हो, जैसे उसे धक्का ना लगे, उसको चोट ना लगे, वो गिरे ना बच्चा, इस तरह से टकराए ना। फिर तीसरा है खोज कौशल, वस्तुओं या स्थानों को स्थानों का कुशलतापूर्वक पता लगाना। अगर किसी के साथ बच्चा जा रहा है जो देख सकता है, साइटेड गाइड है, तो वो आराम से बच्चे को बता देगा। लेकिन अगर बच्चे खुद अकेले जा रहा है तो अगर उनको आप, जैसे कई बार हम नए जगह पे जाते हैं तो पूछते भी हैं कि हमें उस क्लासरूम में जाना है तो कौन से फ्लोर पे है, किधर से हमें राइट टर्न करना है, तो बताते भी कि आप यहाँ से सीधे चले जाइए, फिर राइट टर्न लीजिएगा, फिर वहाँ पे सीढ़ी आएगा, फिर आप फर्स्ट फ्लोर पे जाना तो लेफ़्ट में वो क्लासरूम है। तो इतना सारा इंस्ट्रक्शन हमने एक बार में दे दिया।
तो वो सारा इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हुए वो क्लासरूम को ढूंढना, वो बच्चे को हो सकता है दिक्कत हो, परेशानी हो, तो इस ये किस तरह से वो इसमें कुशलता प्राप्त करेंगे। फिर नेक्स्ट है स्वतंत्र गति, जिसमें रेंगना, लुढ़कना, चलना आदि शामिल है। अगर छोटा बच्चा है तो बहुत ही छोटा बच्चा है तो घुटनों के बल चलेगा, उस टाइम भी उसे दिक्कत होगी। फिर धीरे धीरे वो चलना सीखते हैं, तो एक एक कमरे से दूसरे कमरे जाना, ऊपर से नीचे जाना, तो ये सारा जो चीज़ें हैं उसमें वो सीखते हुए कैसे स्वतंत्र रूप से वो चलना सीखेगा या अपना जो ओरिएंटेशन एंड मोबिलिटी है एक जगह से दूसरे जाना वो किस तरह से कर पाएगा। तो ये सारी चीज़ें हम हमें ध्यान में रखनी है। जो पहला है हमारा वो है साइटेड गाइड टेक्निक। इसमें जो एक वीआई पर्सन है उसके साथ जो एक साइटेड है, जो देख सकते हैं, वो आ, उनको मदद कर रहे हैं। तो साइटेड गाइड टेक्निक में जो सबसे पहला स्टेप है वो है जो वीआई पर्सन है वो आपसे आ, जो साइटेड गाइड पर्सन है उससे आधा कदम पीछे खड़ा होगा और उसका जो हमारा एल्बो है वहाँ पे टच करेगा। और ये नहीं कि कस के पकड़ लिया, ऐसा नहीं, वहाँ पे पकड़ना भी है और ताकि जो जिस व्यक्ति को पकड़े हैं उसको तकलीफ भी ना हो, तो उनको बताना है कि कितना हमें जो उनको पकड़ेंगे, ग्रैप्स करेंगे, वो कैसा होना चाहिए। बहुत कस के नहीं होना चाहिए और बहुत ढीला नहीं होना चाहिए कि आगे का व्यक्ति आगे चला गया और जो वी आई पर्सन वो पीछे ही रह गया, ऐसा नहीं करना है। और जब भी आप अपना जो हैंड है वो मूव करें तो उसके मूव से उसको पता चले कि आप मुड़ने के लिए बोल रहे हो या आगे चलने के लिए बोल रहे हो, और जो साइटेड गाइड है वो उनका ध्यान रखते हुए अपना स्टेप ले, नहीं कि बहुत फटाफट चले जा रहे हैं और पीछे वाले बंदे को लग रहा है कि वो उनके साथ घसीटा रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। उनके हिसाब से हमें स्टेप बढ़ाना है। उसके बाद अगर हम नैरो स्पेस में जा रहे हैं जहाँ पे दो आ, लोगों के चलने की जगह नहीं है, कम है, तो वहाँ पे हम अपना जो हैंड है वो आप पिक्चर में देख रहे हैं नैरो एरिया लिखा हुआ है, तो वहाँ पे अपना हैंड फोल्ड कर लेंगे तो इससे जो वीआई पर्सन है उसको पता चलेगा कि अब हमें एकदम एग्जैक्ट जो साइटेड गाइड है उसके पीछे हमें स्टेप लेना है, उसके पीछे पीछे जाना है, क्योंकि वो साकरा गली है या रास्ता है या फिर गेट है तो उसमें से एक बार में एक ही लोग निकल सकते हैं, तो उसी तरह से हमें वहाँ पे जाना है। और फिर आपका है स्टेयर्स, सीढ़ी से अगर उतरना है तो आपका जो जो वीआई पर्सन है वो आपके जो हैंड है एल्बो वो पकड़े हुए हैं, आप बगल में उनका जो रेलिंग लगा हुआ है, अगर रैंप से जा रहे हैं या सीढ़ी से जा रहे हैं तो आप उनको रेलिंग पकड़ा सकते हो और एक एक स्टेप करके आप ले सकते हो। तो पहले आप उतरोगे, फिर आपके पीछे वो उतरेंगे। तो इस तरह से हम जो साइटेड गाइड टेक्निक है उसका भी इस्तेमाल करते हैं और इससे भी जो वीआई पर्सन है वो एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। फिर हमारा नेक्स्ट है प्रोटेक्टिव टेक्निक। इसमें जो वीआई पर्सन है उसको खुद ही एक जगह से दूसरी जगह जाना है और वो भी अपनी सुरक्षा के साथ जाना है। विशिष्ट कौशल जो अपरिचित क्षेत्रों में अतिरिक्त सुरक्षा प्रदान करता है। अगर आप अपने घर में हो, अपने कमरे में हो तो आपको पता होगा, या आप डेली वहाँ पे इस कमरे से उस कमरे, किचन में, टॉयलेट में जा रहे हो, बालकनी में, तो आपको जो वीआई पर्सन है उसको स्टेप वाइज या वो अपना एक तालमेल बैठा लेते हैं कि हमारे दो कदम के बगल में डाइनिंग टेबल है, चार कदम चलेंगे तो सोफ़ा आएगा, इस तरह से तो अंदाज़ा हो जाता है। जैसे हम और आप कई बार लाइट चली जाती है तो भी हम अंधेरे में अपना जो चीज़ें हैं, कैंडल है, माचिस बॉक्स, तो वो सब हम ढूंढ लेते हैं, या इमरजेंसी लाइट रखा हुआ है। तो इसी तरह जो अपने कमरे में या अपने घर में है तो उनको ये अपनी स्थिति का पता है और कौन सा सामान कितने डिस्टेंस पे रखा हुआ है, तो वहाँ पे टकराने या चोट लगने की संभावना बहुत ही कम होती है। लेकिन अगर वो कोई नई जगह जा रहे हैं और वहाँ का जो उनका जो ओरिएंट है, ओरिएंटेशन है, वो बिल्कुल पता नहीं है कि हम कितना स्टेप चलेंगे तो सीढ़ी आ जाएगा या फिर वहाँ पे रैंप होगा या फिर ढलान है, तो इस तरह से उन्हें कुछ पता नहीं है, तो वहाँ पे अपने सुरक्षा के साथ वो कैसे आगे बढ़ेंगे। तो तो पहला जो हैंड है वो आप ऊपर रखोगे अपना, इस तरह से जो आपका जो फेस है उसको प्रोटेक्ट करेगा कि अगर आप टकराओ टकराओ भी तो पहले आपके हाथ में लगे, आपके फेस में डायरेक्ट आपको चोट ना लगे। फिर दूसरा हैंड है वो हम अपना बॉडी के नीचे वाले पार्ट पे करेंगे, फिर हम अपना धीरे धीरे स्टेप लेना शुरू करेंगे। और कैसे हमको अपना हैंड रखना है तो ये जो हमारा नोज है, नाक है, उसके हिसाब से पूरा हमें यहाँ से ऐसे करके लेके जाना है। तो इससे हमारा बॉडी का अपर पार्ट और लोअर पार्ट दोनों ही प्रोटेक्शन में रहेगा और धीरे धीरे हम अपना स्टेप लेंगे। तो इसे हम प्रोटेक्टिव टेक्निक कहते हैं। फिर हमारा जो तीसरा है वो लॉन्ग केन टेक्निक है। तो इसमें लॉन्ग केन का इस्तेमाल हम जो वीआई बच्चे हैं या जो व्यक्ति है वो किस तरह से करेंगे। लॉन्ग केन में तीन पार्ट होता है। जो पहला है वो ग्रिप, जहाँ पे हम पकड़ते हैं, होल्ड करते हैं। दूसरा जो केन है और लास्ट जो पार्ट है वो है टिप, जहाँ से हम टच करते हैं कि हम वो टच करके भी ये महसूस कर सकते हैं कि ये पिच है या फिर यहाँ पे गीली मिट्टी का है या फिर घास है तो वहाँ पे गार्डन जैसा है। तो ये टिप से भी पता चलता है। लॉन्ग केन में बहुत तरह के आजकल टेक्नोलॉजी से लैस बहुत सारे केन हैं और आसानी, बहुत ही आसानी हो गई है। पहले के ज़माने में तो लॉन्ग केन का उतना कंसेप्ट नहीं था तो फिर जो लकड़ी है या फिर आप लोगों ने अपने दादा वगैरह को या फिर टीवी मूवी वगैरह में देखा होगा कि एक लकड़ी के सहारे से जो लॉन्ग केन से जो वीआई पर्सन है वो ईज़िली एक जगह से दूसरे जगह और आसानी से जा सकते हैं। तो रास्ते पर चलने के लिए या रास्ते में वस्तुओं का पता लगाने के लिए विभिन्न बेत टेक्निकों का उपयोग किया जाता है। रिचर्ड ई हुवर है, उन्होंने जो लॉन्ग केन है उसका आविष्कार किया है, जिन्होंने छोटी लकड़ी की बेत को बदलने के लिए एक सफल बेत टेक्निक विकसित की है। इसमें हम जब भी लॉन्ग लॉन्ग केन का इस्तेमाल करते हैं तो इस, इसे हम अपने बट चलने के टाइम में उसको टू टच टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं। तो टच करते हुए जब भी हमारा जो केन है वो हमारे लेफ़्ट साइड जाएगा तो हम एक स्टेप बढ़ाएँगे, फिर हमारे राइट साइड आएगा तो हम एक स्टेप बढ़ाएँगे। इस तरह से हम मूव करते हैं, केन हमारे आगे होता है। तो अगर कुछ कुछ रोड पे ऑब्स्टिकल है या ईंट पड़ी है या कुछ भी है तो उस, वो पहले केन टकराएगा, वहाँ पे टच होगा तो आपको फील होगा कि वहाँ पे कुछ सामान रखी हुई है, ताकि आप आसानी से चल पाओ, गिरो नहीं, टकराओ नहीं और सुरक्षा के साथ। फिर अपने आसपास भी केन के सहारा से हम उसको मूव करके पता कर लेंगे कि हम कहाँ पे खड़े हैं, हमारे आसपास कुछ ऑब्स्टिकल्स तो नहीं है। फिर सीढ़ी पर आप देख रहे हो पिक्चर में है कि सीढ़ी पे चलते हुए जो केन है उसको हमें अपने आगे सीधा करके रखना है और थोड़ा सा ऊंचा उठा के चलना है। जैसे आप एक स्टेप चढ़े तो वो केन का जो नीचे का जो पार्ट है, टिप है, वो अगले सीढ़ी पे टच होगा। तो आपको फिर दूसरा स्टेप रखना है, फिर ऊंचा करोगे तो फिर अगले सीढ़ी पे वो टच होगा, फिर हमें एक स्टेप रखना है। इस तरह से हमें सीढ़ी पे मूव करना है। फिर जो रेलिंग लगी है उसका भी हम सहारा ले सकते हैं, उसको भी आप पकड़ पकड़ते हुए केन के सहारे से आप जा सकते हो। फिर बेत का उपयोग करना, अपने हाथ को अपने शरीर के सामने केंद्रित करके बेत को पकड़े। दूसरा है बेत को केवल कलाई उंगली की गति से हिलाएं, बहुत कस के नहीं पकड़ना है कि आप इतना कस के पकड़ ले कि वो मूव ही नहीं हो रहा है, तो उसको होल्ड करने का जो है वो भी तरीका हमें सीखना है। अपने हाथ को स्थिर रखते हुए बेत को बेत की नोक से ऐसे चाप में घुमाएं जो आपके शरीर से लगभग एक इंच चौड़ा हो। बेत को अपने पैरों से लय में घुमाएं। बेत की नोक हमेशा आपके आगे वाले पैर के विपरीत दिशा में रहे। बेत का नोक या जो ज़मीन के साथ सरकती है, जैसे निरंतर संपर्क तकनीक या फिर जो स्पर्श तकनीक है उसका हम दो तकनीक का इस्तेमाल करते हैं जब हम भी जब हम लॉन्ग केन इस्तेमाल करते हैं तो। यह चाप के प्रत्येक छोर पर ज़मीन को छूती है और ज़मीन के ज़मीन से एक इंच के अधिक ऊपर नहीं रहती है। तो ये स्पर्श तकनीक है। तो इसमें हम जब भी लॉन्ग केन का इस्तेमाल करते हैं, दो तकनीक का हम इस्तेमाल करते हैं। फिर है long cane, folding cane. Long cane में भी एक लॉन्ग केन है जो सीधा ही रहेगा और एक दूसरा है कि फोल्डिंग केन है, उसको आप फोल्ड करके अपने बैग में आसानी से रख सकते हो और कहीं भी अपने साथ ले जा सकते हो। तो लॉन्ग केन यह बारह एम एम बाहरी व्यवसाय के अल्युमिनियम ट्यूबिंग से बना है और 90 सेंटीमीटर लंबा है। इसमें ऊपर की तरह एक ग्रिप और नीचे की तरफ एक नाइलॉन टिप है ताकि यह फिसले नहीं। लंबी छड़ी का उपयोग वयस्कों द्वारा किया जाता है। जैसे अगर हर व्यक्ति का हाइट अलग-अलग होता है तो अगर लंबा व्यक्ति है तो उसको छोटा केन दे देंगे तो भी उसको उसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा, चलने में आसानी होगी और ज़्यादा दिक्कत होगा। और छोटा बच्चा है उसको हम बड़ा केन दे देंगे तो भी उसको परेशानी होगी। तो जो भी व्यक्ति है उसके ज़रूरत के हिसाब से हम उसके हाइट के हिसाब से उसको लॉन्ग केन देना चाहिए। फोल्डिंग केन यह बेत यह लंबी बेत के समान है, लेकिन सार्वजनिक परिवहन में यात्रा करते समय इसे मोड़कर बैग में रखा जा सकता है। तो लॉन्ग केन और फोल्डिंग केन में ज़्यादा अंतर नहीं है, सिर्फ एक ही एक ही वो आप फोल्ड करके रख सकते हो और जो लॉन्ग केन उसको आप फोल्ड नहीं कर सकते हो, उसको आपको पकड़ के ही रखना होता है। फिर नेक्स्ट हमारा ट्रेलिंग। इसका उपयोग छात्र हॉलवे और कमरे के माध्यम से सुरक्षित रूप से स्थानांतरित करने के लिए करते हैं। छात्र को चलते समय दीवार को हल्के से या धीरे से अपनी उंगलियों के पिछले भाग से छूना होता है, जो हम इस तरफ से छूते हैं, इधर से नहीं, पीछे के हैंड के जो हमारा पाल्म है उसके पीछे से हम ऐसे वाल को टच करते हुए जाते हैं एक जगह से दूसरे जगह। शरीर के किनारे को दीवार से लगभग छः इंच की दूरी पर खड़े रख कर खड़े हो जाए। फिर है हाथ को कुल्ले के स्तर पर अपने सामने फैलाए और फर्श की ओर नीचे की ओर झुकाए, अपने शरीर से लगभग बारह इंच की दूरी पर अपने हाथ के पिछले हिस्से से दीवार को छुए। आगे बढ़ते समय अपने हाथ को इसी स्थिति में रखें। जैसे जैसे हम आगे मूव करेंगे अपने हाथ को, जैसे हम दीवार को टच कर रहे हैं उसी तरह से टच करते हुए आगे बढ़ेंगे।
जैसे आप इस पिक्चर में देख रहे हो, तो इसी तरह से हम टच करते हुए एक जगह से दूसरे जगह आसानी से जा सकते हैं, इस कमरे से उस कमरे या इस क्लासरूम से उस क्लासरूम। तो आप यहाँ पे जो वाल है उसके सपोर्ट से जा रहे हो, उसको टच करते हुए जा रहे हो, जहाँ पे वाल टर्न हो रहा है आप भी टर्न हो रहे हो। और अपना एक हैंड है आप ऊपर भी रख सकते हो कि आप नई जगह है, पता नहीं है कि आगे क्या आने वाला है, तो उससे अगर टकराए टकराए ना या हमें धक्का ना लगे किसी से, कोई व्यक्ति है, तो इस तरह आप अपने अपर पार्ट को सुरक्षित रखे रखते हुए भी आगे बढ़ सकते हो। तो यहाँ पे हमने ट्रेलिंग और प्रोटेक्टिव टेक्निक है, दोनों का भी इस्तेमाल एक साथ कर रहे हैं। फिर है इस स्क्वेयरिंग ऑफ। इस तकनीक का उपयोग तब किया जाता है जब कोई खुली जगह में चलने की आवश्यकता होती है। खुली खुली जगह मिलने पर वे अपनी यात्रा की प्रारंभिक रेखा को बदले बिना कोने के चारों ओर घूमते हैं। वे अपनी पीठ और दीवार से टकरा कर रखेंगे। खुली जगह पर चलते समय ऊपरी या निचले शरीर की सुरक्षा का उपयोग करें, जो प्रोटेक्टिव टेक्निक है। उन्हें एक हाथ से ऊपरी शरीर की सुरक्षा का उपयोग करना चाहिए और उनका वेट विकर्ण पर होना चाहिए, या जब तक वे विपरीत दिशा में नहीं पहुंच जाते हैं तब तक वे यात्रा की सीधी रेखा बनाए रखते हैं। निरंतर संपर्क का उपयोग करते हैं। जब तक आप उस हॉलवे को या जो खुली ज़्यादा खुला जगह है वहाँ क्रॉस नहीं कर लेते हो तब तक आपको सीधे ही चलते रहना है और जो सुरक्षा है उसको भी हमें ध्यान में रखते हुए चलना है। जैसे आप इस पिक्चर में देख रहे हो कि पहले एक जगह पे खड़े होके फिर हमें आगे की ओर बढ़ना है, तो इसमें हम प्रोटेक्टिव टेक्निक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और लॉन्ग कैन टेक्निक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर साइटेड गाइड हो तो तो वहाँ पे तो गाइड साइटेड पर्सन है तो वो आसानी से बता सकता है। तो उस टाइम तो हमें जो वी आई पर्सन है वो साइटेड गाइड के हिसाब से जाते हैं। तो यहाँ पे जब हम अकेले जा रहे हैं, लॉन्ग केन का इस्तेमाल कर रहे हैं या प्रोटेक्टिव टेक्निक का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो अपना सुरक्षा रखते हुए अपर बॉडी पार्ट है उसका रखते हुए हमें आगे बढ़ना है। तो हम पहले खड़े हो जाएंगे, उसके बाद हम सीधा चल वहाँ से सीधा चलना स्टार्ट करेंगे जब तक हम हमें अपोजिट साइड या वो पूरा क्रॉस करके उस साइड ना चले जाए तब तक। फिर है डायरेक्शन टेकिंग।
जब भी वी आई बच्चा है उसको हमें मौखिक रूप से या बोल के ही डायरेक्शन देना चाहिए और धीरे धीरे, फटाफट नहीं बोल देना चाहिए और धीरे धीरे उनको हमके हमें डायरेक्शन देना है और एक एक करके देना है। फिर जब डायरेक्शन टेकिंग हम बता रहे हैं या जो वी आई पर्सन है वो डायरेक्शन ले रहा है, आपसे किसी जगह के बारे में पूछ रहा है कि हमें वहाँ तक कैसे जाना है, तो हम लैंडमार्क और क्लू का सहारा लेते हैं। या जो साइटेड पर्सन है वो भी कई बार नई जगह पे जाते हैं तो आप अपने फैमिली मेम्बर या दोस्त से पूछते हो तो कई बार बताते हैं कि वहाँ पे चले जाना ना, फिर वहाँ पे मंदिर आएगी, वहाँ से आप टर्न ले लेना। तो वहाँ पे आपका जो लैंडमार्क है वो क्या हो गया, जो टेंपल है वो है, या फिर स्कूल है तो वहाँ पे स्कूल का नाम बताएंगे आपको कि उस स्कूल से आपको राइट टर्न लेना है या स्कूल के पीछे है, कई बार ऐसा हमें बताते हैं। तो यहाँ पे जो है वो जो स्कूल है या टेंपल है या कोई बहुत फेमस है जो उस एरिया का है, तो उसके बारे में आपको बताएं कि वहाँ पे आप जाना, वहाँ से फिर आपको किधर जाना है वो आपको बताएंगे, तो वो हमारा लैंडमार्क है। फिर क्लू, जैसे अगर स्कूल में है तो स्कूल में प्रेयर का टाइम फिक्स होता है, आठ बजे हो रही है या साढ़े आठ बजे, तो उस टाइम प्रार्थना का आवाज़ आता है, या बहुत सारा बच्चे जब आते हैं तो शोर होता है, तो वो जो जो लैंडमार्क है वो तो स्थित है, वो बदलता नहीं है, लेकिन क्लू है हो सकता है आज है कल नहीं होगा। या फिर संडे को अगर हम शोर का या प्रार्थना का हम बताते हैं तो संडे को स्कूल बंद होता है, तो उस वो क्लू का जो परमानेंट है वो फिक्स नहीं होता, लेकिन जो लैंडमार्क है वो रहता है। तो हम यहाँ पे क्लू और लैंडमार्क दोनों का ही हम जब भी ओरिएंटेशन एंड मोबिलिटी आता है उसमें हम उपयोग करते हैं। तो ओरिएंटेशन एंड मोबिलिटी विशेषज्ञ क्लू और लैंडमार्क को इस प्रकार परिभाषित करते हैं: कोई भी परिचित वस्तु, ध्वनि, गंध, तापमान, स्पर्श या दृश्य सुराग जिसे आसानी से पहचाना जा सकता है, स्थिर स्थिर है और पर्यावरण में एक अलग अस्थायी स्थान है जो यात्री को पता है। जैसे बहुत बड़ा मॉल है तो वहाँ पे अगर वहाँ से वहाँ से कहीं और जाना है तो वहाँ पे आपको बता सकते हैं कि अगर वो नया मॉल बना है ना वहाँ पे चले जाना, उसके दो कदम आगे बढ़ोगे ना तो हमारा सोसाइटी आ जाएगा। या फिर कुछ भी आ, कोई दूसरे दुकान का नाम बताना है या सोसाइटी का नाम है या कोई और जगह है, जैसे जिम क्लाम क्लास है, योगा क्लास है, तो इस तरह से हम क्लू का या फिर लैंडमार्क का इस्तेमाल करते हैं। सुराग में ध्वनि, गंध, तापमान, स्पर्श और संबंधी सुराग आदि शामिल होते हैं, जबकि लैंडमार्क एक विशिष्ट और अस्थायी विशेषता है जो उपयोगकर्ता से परिचित है।
स्थल चिन्ह अस्थायी होते हैं और उन्हें ढूँढने से आपको पता चल जाएगा कि आप इमारत या किसी जगह में कहाँ हैं। फ्रंट ऑफिस में अक्सर एक काउंटर रहेगा जो सम संभवतः एक अच्छा लैंडमार्क होता है। अगर हम किसी ऑफिस में इंटर कर रहे हैं या फिर आप किसी स्कूल में भी जाते हो तो वहाँ पे जो रिसेप्शन पे एक जो भी पर्सन है, मेल फीमेल, वो बैठे होते हैं। तो वहाँ से आप पूछ के फिर अंदर किसके पास जाना है, प्रिंसिपल के पास जाना है या कहीं भी, तो आपको बताते हैं। लेकिन वो रिसेप्शन का जो टेबल है वो फिक्स होता है, वो डेली डेली नहीं चेंज होता है या नहीं बदलता है। तो वहाँ पे इंटर करने के बाद आपको वहाँ पे जाना है, वो फिक्स है। तो वहाँ पे आप पहुँच गए तो वो भी एक तरह से लैंडमार्क की तरह ही इस्तेमाल बता सकते हैं या इस्तेमाल हो सकता है। जैसे characteristics of a good landmark, एक जो अच्छा लैंडमार्क हम किसे कह सकते हैं, तो ये easily identify by the client, जो भी पर्सन है उसको आसानी से आइडेंटिफाई कर सकता है और हमारे जो रास्ते हैं या जो हम ट्रेवल करें उसमें आसानी से लोकेट हो सकता है, या फिर वो इतना बड़ा है या इस तरह से कि वो कभी मिस नहीं होगा। अगर कोई बिल्डिंग बनी है तो वो रातों रात हट नहीं जाएगी या वहाँ से कहीं चली नहीं जाएगी, तो वो फिक्स होता है, वो चेंज नहीं होगा। लेकिन अगर स्मेल की बात है या आवाज़ की बात है तो वो हो सकता है कि चेंज हो जाए या उस दिन ना हो, इस तरह से हो सकता है। फिर आपका जो क्लू है, सुराग, ऐसी चीज़ें जो आपकी मदद तो कर सकती है लेकिन हमेशा उपलब्ध नहीं होगी। उदाहरण के लिए गेंदों के उछले जाने की आवाज़ एक अच्छा संकेत है जो जिम के करीब है। अगर किसी आप बड़े से बिल्डिंग में जा रहे हो तो जिम से हमेशा एक्सरसाइज करने का या एक्टिविटी करने का आवाज़ आता रहता है या बॉल का। लेकिन अगर किसी दिन वो बंद है, किसी वीक के किसी एक दिन पे, तो अगर उस दिन हम चले जाए तो वो आवाज़ वहाँ पे नहीं होगी, मिस होगा। लेकिन कभी-कभी जिम खाली भी होता है या बंद भी होता है, तो जो हमारा क्लू है वो चेंज हो सकता है लेकिन लैंडमार्क फिक्स होता है। फिर हमारा संकल्पना, जो चित्र हैं या आरेखा है उसको हम अगर गूगल मैप है या फिर कोई पेपर पर बना हुआ मैप है तो वीआई बच्चे को हम टेक्टाइल मैप के द्वारा बता सकते हैं। और फिर अनुवाद और व्याख्या सीखना और समझाना, किसी चीज़ के बारे में आप समझा रहे हो या उनको अनुवाद करके बता रहे हो तो वो किस तरह से वो समझेंगे, हम बता पाएंगे। सामान सामान्यीकरण करना, फिर आवश्यक परिवर्तन करके सीखे। अगर हम वीआई बच्चे के लिए कुछ चेंज कर दे, कुछ मॉडिफाई कर दे या उसमें कुछ जोड़ दे तो उससे उनको आसानी हो जाएगी समझने में या उस चीज़ के बारे में जानने में। फिर विश्लेषण और संश्लेषण करने की क्षमता, तर्क और निर्णय लेने का कौशल।
जब भी हमको शॉर्ट टर्म पे डिसीजन लेना हो, जैसे अगर ये रोड जाम है तो हम दूसरे रोड से जा सकते हैं, या फिर हमको क्रॉस करना है, वहाँ पे बहुत भीड़ हो गई है, तो जो आपको उसी टाइम जो डिसीजन लेना है तो वो लेने की जो क्षमता है या बच्चे में तर्क करने की क्षमता है, उसका भी हमें बच्चे को सिखाना है। इस प्रकार यह दृष्टिबाधित व्यक्तियों को उपरोक्त सभी कार्यात्मक कौशल की शिक्षा विद्यालय स्तर और समाज स्तर पर व्यवस्थित रूप से प्रदान की जाती है, जो साथ में समायोजन स्थापित कर सकते हैं। इस तरह से हम जो वी आई बच्चे हैं उनको हम स्कूल में भी ट्रेनिंग होती है, साथ में हम घर में भी ट्रेनिंग दे सकते हैं बच्चे को, ताकि वो अच्छे से अपना जो ओरिएंटेशन एंड मोबिलिटी है या एक जगह से दूसरे जगह जाना है वो अच्छे से सीख सके। तो आज हम यहीं तक रखते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम इसके आगे का जो टॉपिक है वो डिस्कस करेंगे। धन्यवाद।
स्वाध्यायः परमं तपः।